बहुत बहुत धन्यवाद बताने के लिए। मैं तो अंतिम आहुति रह जाता था। हम्म, अर्थात ज्यादा उसका कुछ है नहीं, लेकिन किसी को फायदा हो गया तो अच्छा है।
दोहराए प्रभु
हाँ
वो बोलना है ना।
हाँ। अत्र सर्ग सर्गश्च
अत्र सर्गो विसर्गश्च
स्थानं पोषणमूतयः
स्थानं पोषणमुद्रया
मन्वन्तरेशानुकथा निरोधो मुक्तिराश्रयः। अभी दो दो लाइन बोलेंगे। अत्र सर्गो विसर्गश्च स्थानं पोषणमूतयः
स्थानं पोषणमुद्रया
मन्वन्तरेशानुकथा निरोधो मुक्तिराश्रयः। तो ये जो दस विषय वस्तु है इसको हम एक एक करके किए, बराबर। तो पहले दो स्कंदों में एक अधिकार तत्व था और साधन तत्व था। ये प्रस्तावना होने के बाद तीसरे स्कंद में अत्र मतलब क्या, भागवत पुराण में इधर अत्र क्या है, सर्ग, उसका प्राधान्यता से वर्णन कहाँ हुआ, तीसरे में। वैसा चौथे में विसर्ग, हम्म, पांचवे में स्थान, छठवें में पोषण, सातवें में ऊति, आठवें में मनवंतर, नौवें में ईशानुकथा, बारहवें में निरोध, ग्यारहवें में मुक्ति, दसवें में आश्रय।
पोषण। निरोध। मुक्ति।
तो ये जो सीक्वेंस है ये ये श्लोक से आ रहा है, ऐसा मैं किया नहीं, इधर दिया है वो सीक्वेंस फॉलो कर रहे हैं हम, ठीक है। तो इसका पर्पस क्या है, ये अगला श्लोक। तो ये दशमस्य विशुद्ध्यर्थम नवानामिह लक्षणम वर्णयन्ति महात्मानः श्रुतेनार्थेन चांजसा। दो लाइन बोलेंगे। दशमस्य विशुद्ध्यर्थम नवानामिह लक्षणम वर्णयन्ति महात्मानः श्रुतेनार्थेन चांजसा। तो इसका अर्थ क्या है भाई, ये जो दस विषय वस्तु है, ऐसा मत समझिए कि भागवत पुराण दस अलग अलग चीज बता रहा है, नहीं, ये एक ही चीज बता रहा है। वो क्या है, आश्रय। तो ये आश्रय की विशुद्धि करने के लिए, आश्रय तत्वों को प्रस्थापित करने के लिए, आश्रय तत्वों को अलग दिखाने के लिए बाकी के नौ तत्वों को वर्णन किया है। और ऐसा वर्णन कौन करते हैं, महात्मा लोग। महात्मा लोग जानते हैं शुकदेव गोस्वामी कैसे बोले हैं, तो वो भी वर्णन ऐसा करते हैं। नवाना वर्णयन्ति महात्मानः, तो इसका उदाहरण क्या था? जड़ और पेड़, टहनी इत्यादि। याद है ना आपको? तो वो सब हमें दिखता है। तो सर्ग विसर्ग देखो, सर्ग विसर्ग हमें दिख रहा है ना अभी सब कुछ। भूमि रपो नलो वायु खम का ही हम सब देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं। सर्ग का अनुभव कर रहे हैं, विसर्ग का अनुभव कर रहे हैं, हम्म? स्थान का भी अनुभव कर रहे हैं, पोषण का अनुभव कर रहे हैं, ऊति का अनुभव कर रहे हैं, हमारा वासना, हम्म? और फिर बाकी भक्ति, हम्म? तो ये सब हम, ये हमारे इंद्रियों को प्रस्तुत है, लेकिन ये सब आ कहाँ रहा है? पोषण कहाँ से हो रहा है इसका? स्रोत क्या है? जड़ या आश्रय, जो है परम सत्य भगवान श्री कृष्ण। तो ऐसे वर्णन जो भागवत का करता है वो महात्मा लोग करते हैं कि भाई दसवें विषय वस्तु को दर्शाते हैं, इंगित करते हैं, अलग दिखाते हैं। और कैसे? दो प्रकार से, श्रुतेन अर्थेन। मतलब क्या? श्रुतेन मतलब क्या?
श्रवण श्रवण करना।
नहीं, हाँ, डायरेक्ट। श्रुतेन मतलब क्या कि श्रवण करने से बराबर है, लेकिन डायरेक्ट मतलब कोई प्रहलाद महाराज भगवान के सामने गुणगान कर रहे हैं भगवान का, तो ये डायरेक्ट हो गया अनुभव। हम्म, जैसे स्तुतियाँ है ना, वो सब स्तुति क्या है? श्रुतेन, direct direct perception of Lord. भगवान का डायरेक्ट अनुभव वो बोल रहे हैं ना, हमको डायरेक्ट आँखों देखी बता रहे हैं उनका हृदय, तो वो सबसे महत्वपूर्ण है। और अर्थे न मतलब बहुत सारा बड़ा कहानी बता के बताते हैं। हम्म? तो ऐसे महात्मा लोग ये शुकदेव गोस्वामी का चश्मा पहन करके आश्रय तत्व को इंगित करते। तो आगे के श्लोक है ना, ये हर एक जो विषय है उसको परिभाषा देते हैं। जो हमने देखा है आपको आप सब लाइन में पता चल जाएगा, एक पांच मिनट में जाएंगे इसमें बस। तो ये देखो, भूत मात्र इंद्रिय धियाम जन्म सर्ग उदारतः ब्रह्मणो गुण वैषम्याद विसर्ग पौरुषः स्मृतः। तो यहाँ पे सर्ग और विसर्ग का व्याख्या किया। तो भूत मात्र इंद्रिय धिया जन्म मतलब भूत मतलब पंचमहाभूत, हम्म? मात्र मतलब शब्द स्पर्श रस रूप गंध, हम्म? इंद्रिय मतलब दस, पांच इन, पांच कर्मेंद्रिय, पांच ज्ञानेंद्रिय, बुद्धि। तो ये क्या हो गए? चौबीस एलिमेंट। उसका जन्म को सर्ग बोला जाता है, बराबर स्पष्ट है। हम्म? वो कैसे होता है? जब भगवान आप गुण वैषम्य प्रकट करते हैं, जब दुर्गा देवी को महाविष्णु क्या दृष्टिपात करते हैं, उससे क्या हो जाता है? एजिटेशन हो जाता है। जैसे कोई पुरुष स्त्री के अंदर अपना वीर्य डालता है तो अंदर सब एजिटेशन चालू हो जाता है ना, इसलिए बच्चा पैदा होता है। वैसा ही उधर हो रहा है सेम।
तो गुण वैषम्य से वो होता है, क्योंकि काल जाता है उस। तो ये हो गया सर्ग। विसर्ग क्या है? पौरुष स्मृतः। जो पौरुष मतलब पुरुष अवतार द्वारा या ब्रह्मा जी द्वारा जो सृजन होता है, उसको क्या बोला जाता है? विसर्ग। तो ये दोनों इधर व्याख्या की है जिसका हमने वर्णन किया। हम्म। आगे का श्लोक में देखिए, स्थानम स्थिति ही वै, अभी ये बोल सकते हैं, स्थिति वैकुंठ विजय,
विजयः।
स्थिति वैकुंठ विजय,
स्थिति विजयः।
पोषणम तद अनुग्रह, पोषणम तद अनुग्रह, मन्वंतराणि सद्धर्म, मन्वंतराणि सद्धर्म, उतयः कर्म वासनाः, उतयः कर्म वासनाः। तो यहाँ पे स्थिति वैकुंठ विजय, ये कौन सा स्कंद है, कौन सा विषय है और कौन सा स्कंद है? स्थान। स्थान और स्थिति एक ही समानार्थी शब्द है। कौन सा स्कंद है ये? पांचवा स्कंद, बराबर। तो वहां पे क्या है, वैकुंठ का विजय होता है। मतलब क्या, भगवान ने ऐसा घर बनाया और ऐसे नियम बनाए उधर कि वो नियम हम पालन करेंगे तो आगे बढ़ेंगे वैकुंठ की तरफ, नियम पालन नहीं करेंगे तो पतन हो जाएगा। ये उसका अर्थ है, ठीक है। पांचवा स्कंद, हम्म, पांच दो चीज बताया था मैंने, चौदह भुवन और उसके नियम। तो भाई आप रहो वर्णाश्रम में रहो, चौदह भुवन में रहो और नियम का पालन करो, जो भी है। तो हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। बाहरी बदलो मत, अंदर बदलो। हम्म? छठवां स्कंद क्या है आगे? पोषणम तद अनुग्रह। तद अनुग्रह मतलब भगवान का अनुग्रह, तो वो किसके ऊपर होता है? भक्तों के ऊपर। स्पष्ट है। तो उसका तो चित्रकेतु इंद्र वृत्रासुर, छठवां स्कंद देखा हमने। शुद्ध भक्ति और मिश्र भक्ति स्पष्टता से बताया, और भक्ति वैभव का डिग्री प्राप्त हो गया भाई, शुद्ध भक्ति करना। हम्म? लेकिन आगे सातवां स्कंद कहाँ बताया है, कौन सा है
उति।
वो? है सातवां क्या आगे वाला सातवां?
उति।
हाँ, उतयः कर्म वासना, ये सातवां है, बराबर। तो भाई मेरा कर्म वासना बहुत अलग अलग है, लेकिन मैं शुद्ध भक्ति कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल कर सकता। शुद्ध भक्त के संग कीजिए, उसका आसक्त हो जाइए, उसके चरण धूलि में नहाइए, तो हम शुद्ध भक्ति कर सकते हैं। तो कर्म वासना, उति मतलब कर्म वासना, हमको अंदर से कुछ वेग होता है, उससे हम क्रिया करते, तो वो वेग बढ़ाना नहीं है हमें। वो कैसे बढ़ेगा? अगर हम भक्तों का या महत लोगों को अगर हम कुपित करेंगे तो गलत वासनाएं बढ़ेंगी, और अगर उनको खुश करेंगे, संतुष्ट करेंगे तो क्या होगा? शुभ वासनाएं बढ़ेगी। यही उसका ये था। और फिर आठवां स्कंद क्या है?
मन्वंतराणि सद्धर्म। तो शुद्ध भक्त का शरणागति होने के बाद शुद्ध भक्त का संग करना ये समझ में आ गया। तो संग करने के बाद क्या बताते हो? शरणागत हो जाओ। तो वो है आठवां स्कंद। सद्धर्म मतलब शरणागति। जो क्रिया जिससे आदमी भगवत धाम को प्राप्त करता है शुद्ध भक्त बनकर, वो है शरणागति। तो ये हो गया। कौन सा कौन सा? पांच, छह, सात, आठ। अभी नौवा देखो। नौवे का एक पूरा श्लोक है। अवतारानुचरितम हरेश्चास्यानुवर्तिनाम पुंसामीश कथा प्रोक्ता नानाख्यानोपबृंहिताः। वो अभी बताया मैंने आप कि भगवान की कथाएं और भगवान के भक्तों की कथाएं, बहुत सारा नाना आख्यान उपबृंहिता, मतलब बहुत सारी कथाएं बताई। शरणागति के बाद कैसे शुद्ध अनर्थ निवृत्ति, भजन क्रिया, अनर्थ निवृत्ति, निष्ठा। तो ये हो गया बराबर। कौन सा हो गया ये? नौवां स्कंद। अभी देखो आगे क्या बताया। अभी ये उच्चारण कीजिए। निरोधो अस्यानुशयनम,
निरोधास्यानुशयनं
निरोधो अस्यानुशयनम
निरोधस्यानुशयनं
आत्मनः सह शक्तिभिः,
स्वशक्तिः
आत्मनः सह शक्तिभिः।
शक्तिः
तो ये कौन सा है? आ, आ, कौन सा स्कंद है ये? बारहवां स्कंद है। चार तरह के निरोध, बराबर। सीक्वेंस देखो, यही फॉलो किया हमने। निरोध मतलब भगवान के सोने का लीला, जहां भगवान अपनी सभी शक्तियों को अंदर ले लेते। ये बारहवां स्कंद हो गया। अभी हम लोग ग्यारहवां स्कंद देख रहे हैं। ग्यारहवें स्कंद का ये जो लाइन है ये प्रभुपाद बहुत बार बोले हैं, तो वो सब दोहराएंगे। मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपम,
मुक्तिरित्वा रूपं
मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपम,
मुक्तिहित्वा अन्यथा रूपं
मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपम
मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपं
स्वरूपेण व्यवस्थितिः,
स्वरूपेण व्यवस्थितिः
स्वरूपेण व्यवस्थितिः,
स्वरूपेण व्यवस्थितिः
स्वरूपेण व्यवस्थितिः।
स्वरूपेण व्यवस्थितिः
अभी पूरा बोलता हूं एक बार। मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपम स्वरूपेण व्यवस्थिति।
रूपं स्वरूपेण व्यवस्थितिः।
तो इसको समझिए अच्छी तरह से। ये कौन सा स्कंद है? ग्यारहवा। ग्यारहवा स्कंद में मुक्ति का वर्णन किया है, विशेष रूप से उद्धव को भगवान ने बताया। हम्म। तो क्या लिखा है? मुक्तिर हित्वा अन्यथा रूपम। हित्वा मतलब क्या? त्याग करके। हम्म? हित्वा। हम्म? क्या आता है ये? जन्म कर्म च में दिव्यम एवं एवं व्यक्ति तत्वता त्यक्त्वा। हित्वा त्यक्त्वा सेम हो गया। हित्वा मतलब छोड़ करके। कौन सा रूप छोड़ के? अन्यथा रूपम, हमारा इतर उपाधि।
उसको छोड़ करके, तो इतर उपाधि मतलब क्या? ये दैहिक जो हमारा उपाधि है वो सब इतर उपाधि हो गए। क्या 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 बोल सकते हैं? जैसे प्रभुपाद जी बोलते हैं I am Indian, I am American, नहीं तो मैं पुरुष, मैं स्त्री, नहीं तो मैं ब्राह्मण, मैं क्षत्रिय, मैं ब्रह्मचारी, मैं संन्यासी। ये सब क्या है? अन्यथा रूप है, उपाधि है ये। इसको त्याग कर, इसको त्याग तो करना है भाई, फिर आगे क्या करना है? स्वरूपेण व्यवस्थिति मतलब क्या? अपने स्वरूप में अपने आप को स्थिर करना। इसको क्या बोला है? मुक्ति। मुक्ति का ये परिभाषा है भागवत का, ये सबसे स्पष्ट परिभाषा है मुक्ति का। हजारों लोगों का हजार अलग-अलग परिभाषा होता है। आप बात कीजिए भारत में मुक्ति मतलब क्या, लेकिन ये सबसे स्पष्ट क्या है? परिभाषा है। भाई अन्यथा रूप को छोड़िए और स्वरूप में स्थित हो जाइए, ये है मुक्ति। और पांच प्रकार का मुक्ति होता है वो सब। तो ये कौन सा स्कंद हो गया? बारहवा, सॉरी ग्यारहवा, जो हम अभी देखेंगे। और फिर सातवां जो श्लोक देखेंगे आप, ये है आश्रय तत्व को ये करता है, जो हम तब भी देखेंगे। दसवां स्कंद चालू करेंगे, लेकिन श्लोक अभी आया है तो देख लेते। आभासश्च निरोधश्च,
आवासस्य निरोधश्च।
आभासश्च निरोधश्च
आवासस्य निरोधश्च।
यतोस्तध्यवसीयते,
चतुर्थद्यवसीयते।
यतोस्तध्यवसीयते
चतुर्थद्यवसीयते।
स आश्रयः परब्रह्म,
स आश्रयः परब्रह्म।
स आश्रयः परब्रह्म
स आश्रयः परब्रह्म।
परमात्मेति शब्द्यते,
आत्मेति शब्दते।
परमात्मेति शब्द्यते।
आत्मेति शब्दते।
तो यहां पर आश्रय का वापस परिभाषा हो रहा है। क्या है परिभाषा आश्रय का? आभास और निरोध जिससे होते हैं और जिससे प्रकट होते हैं और जिससे प्रकट, क्या बोलेंगे, जिसके स्रोत से होते हैं और जिससे प्रकट होते हैं आप, वो आश्रय तत्व है। जैसे मैंने जड़ बताया ना, जड़ ये पूरे पेड़ का स्रोत होता है, टहनी का, पत्तों का, और उसका पोषक भी होता है। वैसा ही यतोश्च, यतो मतलब जिससे, जिससे आभास और निरोध प्रकट होते हैं, और अध्यवसाय मतलब जो आपको प्रस्तुत होते हैं, आपको अनुभव दिलाते हैं। तो हमें अनुभव आश्रय दिलाता है। जैसे मैं हमेशा उदाहरण देता हूँ श्रीमान ललित माधव प्रभु का, करेक्ट? वो कोरोना पीरियड में उनको जो अनुभव हुआ था कि हमारा जो इंद्रिय था उसका, उसका इफेक्ट उत-, पूरा उल्टा था। जैसे समझो फिस्ट है, उस दिन फिस्ट था, लेकिन उनको वही पनीर सब्जी और पुलाव का दुर्गंध आ रहा था। <laughs> सब लोग आनंद ले रहे थे, ये भी आनंद लेना चाह रहे थे, लेकिन क्या हुआ, कोरोना की वजह से वही चीज से उसको दुर्गंध आया। तो अध्यवसाय मतलब आपको क्या अनुभव आता है वो आश्रय तत्व डिसाइड करता, ना कि पनीर सब्जी। <laughs> पनीर डिसाइड नहीं करता आपको टेस्ट देना। भगवान अगर सैंक्शन करेंगे तो आपको आनंद आएगा, नहीं तो दुर्गंध आएगा। हम्म? तो ये बताया गया है। और आभासश्च निरोधश्च, ये क्या है? निरोध क्या है? ये शब्द पहले आके गया ना, आगे गया कि नहीं? तो वो यहाँ पर बताया है निरोध मतलब क्या, जो सब कुछ संहार, बराबर।
होना। दवा।
और आभास मतलब क्या? आभास मतलब
आभास
नहीं नहीं आ, ओके, वो मराठी का वैसा मत लो। आभास, अ, आभास कहाँ इस्तेमाल करते हैं वर्ड आप? ये भक्त है, ये भक्ताभास है, हुँ? या ये भक्ति है, ये भक्ति का आभास है, रस है, ये रसाभास है, और ये नाम है और ये नामाभास है।
महसूस करना, महसूस महसूस कर,
ये सुना है आपने?
हाँ।
तो समझ में आया आभास मतलब क्या? कृत्रिम नहीं बोल सकते, नाम जैसा कुछ ले रहा है।
लेना, नाम के जैसा।
हाँ, नाम जैसा कुछ ले रहा है उसको बोलते हैं नामाभास।
हाँ।
जब अपराध नहीं होता, नामाभास स्टेज वही होता है ना, उससे इतना फायदा होता है। देखो, तो नाम लेने से क्या होगा सोचिए, नाम का आभास से इतना शक्ति हो रहा है, अनुभव हो रहा है। जैसे सूर्य उदय होने से पहले अरुण उदय होता है, बराबर, तो प्रकाश तो आ ही जाता है ना। तो नामाभास ऐसा है। तो आभास का शब्द का अर्थ च-, पता चल गया, मतलब जो वास्तविकता में नहीं है लेकिन उसके जैसा प्रतीत होता है, बराबर।
लगता है, लगता प्रतीत होता है।
भक्त भक्ताभास। और ये कौन बोलता है? हरिदास ठाकुर बोलते हैं, ये पता है क्या? ये बोलते हैं मुई भक्ताभास, ऐसा बोलते हैं। ये तो भक्त है लेकिन मैं भक्ताभास हूँ। ये कौन बोल रहा है?
हरिदास।
नामाचार्य हरिदास ठाकुर। उनका भाव है ये कि भाई मैं एक चींटी मर गया तो आपको क्या प्रॉब्लम है भगवान? और भगवान बोल रहे हैं मैं आपका संग प्राप्त नहीं कर सकता, आप चले जाएंगे। और वो क्या बोल रहे हैं, एक चींटी मरने से क्या होगा? तो उनका खुद का भाव क्या है कि मैं भक्ताभास हूं, मैं भक्त नहीं हूं। ये शुद्ध भक्त का हृदय। तो आभास मतलब क्या? जो सही नहीं, जो है नहीं लेकिन उसके जैसा प्रतीत होता है। श्रद्धा होता है, श्रद्धाभास होता है, हर एक चीज का होता है।
तो एक प्रतिबिंब होता है, एक श्रद्धा होता है, लेकिन वो ठीक है। तो इधर क्या बोला है? आभास। तो निरोधश्च, निरोध मतलब दो विषय वस्तु आ गए, निरोध और मुक्ति। और आभास मतलब पहले सात विषय वस्तु, सर्ग, विसर्ग, स्थान, पोषण, उति, मनवंतर, ईशानुकथा, ये सबको इकट्ठा करके एक नाम दे दिया। क्या है वो? आभास। क्यों दिया ये? क्योंकि ये भौतिक जगत है ना, ये जो हमें अनुभव मिलता है ये सब आभास है। सभी क्या है? आभास है। इसलिए पूरा एक कैटेगरी में डाल दिया, ये सब आभास, और जो आभास है उसका संहार, निरोध। ये दोनों चीज किससे आता है? आश्रय से। और दोनों चीज आपको प्रतीत कैसे होता है? आश्रय से। अध्यवसाय होता है उसका। आप जैसे ललित माधव, अध्यवसाय मतलब अनुभव, वो भगवान देते हैं। तो वैसे वो है आश्रय तत्व, और उसको कुछ लोग ब्रह्म बोलते हैं और कुछ लोग परमात्मा बोलते हैं। तो ये श्लोक है, ठीक है, ये आश्रय तत्व का परिभाषा है। तो ये जो सात श्लोक है, ये पूरा हमने जो छह दिन सुनाई दिया उसका ये पूरा ये है एक सार है। तो अभी ग्यारहवें स्कंद में जाते हैं फटाक से, और फिर दसवें स्कंद। तो इसको आप डेली देखेंगे तो डेली मतलब जब भी समय मिलेगा देखेंगे तो अच्छा है। तो ग्यारहवा स्कंद का अभी मैं ये ये खोलता हूँ। मुक्तिर हित्वा अन्यथा रूपम स्वरूपेण व्यवस्थित, बराबर। तो हाँ ये रहा, ये हो गया फुल स्क्रीन। इधर क्यों नहीं दिख रहा भाई? ये है, दिख रहा है हम, ठीक है। मुक्ति, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया। ग्यारहवें स्कंद में उन चरण कमलों में आश्रय लेने वाली मुक्ति का वर्णन किया है, उनके चरण कमलों में। मतलब मुक्ति किसका आश्रय लेती है? भगवान। आश्रय का आश्रय, आश्रय के चरण कमल का आश्रय लेती। तो वो मुक्ति का वर्णन कहाँ है? ग्यारहवें स्कंद में। तो ये मैंने बताया, मुक्तिर्हित्वा अन्यथा रूपम स्वरूपेण व्यवस्थित। नीचे वाला दोनों पढ़ लीजिए, जो मैंने वर्णन ऑलरेडी कर दिया।
नहा विप्रो न
नहीं वो नहीं, परिवर्तनशील
परिवर्तनशील।
पढ़ने को हो रहा है।
नहीं तो ऑनलाइन पढ़िए कोई, उसका आवाज आएगा आपको शायद।
परिवर्तनशील स्थूल और सूक्ष्म भौतिक शरीरों को त्यागने के बाद मुक्ति जीव के स्वरूप की स्थायी स्थिति है। अन्यथा रूप को त्यागे और भगवान के स्वरूप के संपर्क में आकर अपने शाश्वत स्वरूप में आए।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। तो क्या है, परिवर्तनशील स्थूल और सूक्ष्म भौतिक शरीरों को त्यागे, मतलब क्या, अन्यथा रूपम हित्वा। हम्म, और क्या, जीव के स्वरूप स्थायी स्थिति में रहे, ये है स्वरूपेण व्यवस्थित। ये हो गया मुक्ति का परिभाषा। ठीक है, तो भाई स्वरूपेण व्यवस्थिति में कैसे जाए? तो भगवान के स्वरूप को स्पर्श कीजिए, उसका संग कीजिए, तो आप आपके स्वरूप में चले जाएँगे। समझ में आया? दूसरा लाइन क्या है, देखो, बाकी भक्ति छोड़ करके बाकी सब लोग मुक्ति प्राप्त करते हैं, लेकिन वो बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि वो भगवान के फायदा नहीं लेते। वो अपना जैसे मार्जरी न्याय होता है ना, मार्जरी नहीं, कौन सा, मरकट न्याय। आपने वृंदावन में बंदर और उनका छोटा बेटा को देखा है ना, तो वो छोटे बेटे को पकड़ के रखना पड़ता है उसको, और उसने छोड़ दिया तो गिर जाएगा। तो उसमें अपना शक्ति लगता है, मदर का ज्यादा शक्ति नहीं है, मदर अपना अपना चल रहा है, उसको पकड़ के रखना होता है मदर को। तो ये ज्ञान योग ये सब पद्धति है, लेकिन हमारा पद्धति वैसा नहीं है। हमारा पद्धति एक्चुअली कूपरज्जु न्याय है। कूपरज्जु न्याय मतलब क्या? हाँ हाँ, बिल्ली का बोला जाता है वो सही है, लेकिन उससे ज्यादा सही है कूपरज्जु। बिल्ली का क्या है, वही मुँह में चूहा खाता है, लेकिन वही मुँह में अपने बेटे को उठा के लेके जाता है। उसको कुछ नहीं करना हो, उसको सिर्फ चिल्लाना है, म्याऊं करके चिल्लाया तो उठा के लेके जाए। वैसे हमें भगवान का शरणागति करना, लेकिन उसका अर्थ ये नहीं कि हमने कुछ नहीं करना। तो इसलिए कूपरज्जु न्याय बोला जाता है। कूपरज्जु न्याय मतलब क्या? कूप और रज्जु। कूप मतलब क्या? वेल, क्या बोलेंगे उसको?
वेल हुआ रस्सी रस्सी।
कुआँ। और रज्जु मतलब क्या? रस्सी। तो हम लोग कुएँ में पड़े हुए हैं, तो भगवान कैसे आते हैं? भगवान रस्सी नीचे फेंक रहे हैं हमारे लिए, लेकिन हमें तो कुछ करना पड़ेगा ना, हमें पकड़ना है रस्सी को, हम्म?
पकड़ना पड़ेगा रस्सी।
और भगवान वापस ऊपर उठाएँगे हमको, भक्ति करेंगे हम तो, तो रस्सी को पकड़ना है हमें, हम्म? तो फिर भगवान हमारा, ये हमारा प्रयास और भगवान का कृपा, ये दोनों जरूरी। हम्म?
तो ये भगवान के स्वरूप में स्पर्श करना तो मुक्ति प्राप्त करेंगे, सच्चा मुक्ति, क्योंकि हम स्वरूप में स्थित हो जाएँगे। क्योंकि तो ये नाहम विप्रो न च नरपति, ये क्या है? देखो, ये श्लोक आपने सुना होगा ना? नाहम विप्रो न च नरपति, नापि वैश्यो न शूद्रो, नाहम वर्णी न च गृहपति, न मनस्थो यतिर्वा। ये दोनों लाइन में क्या बता रहे हैं? अन्यथा रूप। मैं क्या नहीं हूँ, मैं विप्र नहीं हूँ, मैं नरपति मतलब राजा नहीं हूँ, ना वैश्य हूँ या शूद्र हूँ, मतलब क्षत्रिय ब्राह्मण वैश्य शूद्र में कुछ नहीं हूँ। भाई तू कौन है फिर? ब्रह्मचारी है, वानप्रस्थ है, संन्यासी है या गृहस्थ है, वो भी नहीं हूँ बोल रहे। फिर कौन है कौन फिर? किंतु गोपी भर्तुर पदकमलयोर दास दासानुदास। मैं भगवान श्री कृष्ण जो गोपियों के भरता है उनके दासों का दासों का दास हूँ, ये मेरा स्थिति है। और उसमें परमानंद है भगवान। तो ये स्वरूप बता रहा है हमारा। अन्यथा रूप को त्यागो और अपने स्वरूप में स्थित हो। लेकिन अपने स्वरूप में स्थित होने के लिए हमें भगवान के स्वरूप को स्पर्श करना पड़ेगा। भगवान के स्वरूप मतलब क्या? विग्रह, नाम, कथा, पांच जो है ना वही है, आगे देखेंगे। तो भगवान का स्वरूप का अर्थ क्या है? मतलब भगवान की अंतरंगा शक्ति, उसमें स्थित होना चाहिए। तो ये एक अठारह तीन बहुत महत्वपूर्ण तात्पर्य है। हाँ, तो पढ़िए, ऑनलाइन पढ़िए।
जब तक कोई भगवान की इस श्रेष्ठ या शाश्वत ऊर्जा ऊर्जा को पूरी तरह से नहीं समझ सकता है, भौतिक ऊर्जा को छोड़ना संभव नहीं है। भले ही कोई सैद्धांतिक रूप से पूर्ण सत्य को वास्तविक प्रकृति पर अनुमान तथा लगा सकता है, भगवान कृष्ण की कृपा से महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी जैसे व्यक्तित्व की कृपा प्राप्त करने में सक्षम प्रकार वे अजय भगवान की वास्तविकता स्थिति को जानने में सक्षम थे।
अनुमान लगा सकता है। परीक्षित अजेय भगवान की
वैदिक साहित्य से भगवान को पाना बहुत कठिन है, लेकिन शुकदेव गोस्वामी जैसे मुक्त भक्त की दया से उन्हें जानना बहुत आसान है।
देखो, वेदेशु दुर्लभम अदुर्लभम आत्मभक्तौ। वेदों पढ़ के दिमाग का दही करेंगे तो भगवान समझ में नहीं आएंगे, लेकिन आसान क्या है? अदुर्लभम आत्मभक्तो। शुकदेव गोस्वामी जैसे शुद्ध भक्त की दया से आसानी से प्राप्त किया जाए। वही सिद्धांत दोहराया है, बराबर। कल मैंने बताया शुद्ध भक्त का आसक्ति सेवा वो प्रदान कर सकते हैं। कृष्ण से तुम्हार, कृष्ण दिते पार तुम्हारा शक्ति आछे। तो फिर हम कौन है? हम ही तो कंगाल। तो कंगाल है भाई, क्या करना है? कृष्ण कृष्ण बोले आए तव पाछे पाछे।
पाचे पाचे।
मेरा जीवन का एक ही ध्येय है, आपके पीछे मैं दौड़ता रहूँगा, आप मेरे को भागा भी दो मैं किधर नहीं जाऊँगा। जैसे गांधी जी है ना, गांधी जी का वाइफ को गांधी जी ने निकाल दिया, तो गांधी जी के वाइफ कहाँ रहा, सुना है? हाँ, बाहर ही बैठी थी वो, बोले कहाँ जाऊँगी मैं, और आप निकाल दोगे, आप निकाल दोगे ठीक है, लेकिन मैं जाऊँ कहाँ। तो वैसा हमारा होना चाहिए। ऐसे हलधर महाराज बोल रहे थे कि शुद्ध भक्त ने ऐसा बोलना चाह रहे, चल छठ, चल निकल, नहीं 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 मैं कहाँ जाऊँगा इधर, आपके पीछे आना है बस, और कुछ नहीं करना, टटे रहना उनको, ऐसा बोल रहे थे। हम्म? तो उससे ये आसान हो जाता है। और पहला लाइन क्या है, जब तक कोई भगवान की इसी श्रेष्ठ या शाश्वत ऊर्जा मतलब अंतरंग शक्ति को पूरी तरह नहीं समझता है तो भौतिक शक्ति को छोड़ना संभव नहीं है। तो महामाया को छोड़ना संभव नहीं है सिर्फ ना ना बोल के कि भाई कुत्ता भोंक मत, भोंक मत, तू भोंक मत, शांत हो जा, नहीं, उससे अच्छा मालिक को बोलिए, मालिक हरे कृष्णा म्यूट कीजिए, मा, मालिक को बोलिए, मालिक को पुकारिए तो वो क्या बोलेगा, कुत्ते बोलेगा शांत बैठ, तो कुत्ता तुरंत पूछ हिलाएगा, बराबर कि नहीं?
फोन करून कपडे घालून चला मग घाला.
नहीं तो कुत्ते को आप शांत करो उसको, हाँ शांत बैठ जा, नहीं होगा। तो आंतरिक शक्ति को पूरी तरह जानना ये जरूरी है। हम्म? और आंतरिक शक्ति कहाँ से प्राप्त होती है? जिसके हृदय में वो है। वो किसके हृदय में है? शुद्ध भक्त के हृदय में। लादिनी और संवित शक्ति जो उसके हृदय में होती है और वो प्रकट होती है उनके अस्तित्व से। इसलिए भक्त पद धूलि आर, भक्त पद जल, भक्त भुक्त अवशेष, तीन महाबल। हम्म? तो माया से पार करने का ये आसान तरीका है। ये उद्धव को, उद्धव भगवान को बताते हैं ये स्कंद में। वो क्या बोलते हैं भगवान को पता है क्या? बहुत अच्छा श्लोक है। वो क्या बताते हैं उद्धव भगवान को? त्वयि उपभोक्ता स्रगंधा वासोलंकार चर्चितः, कि भाई आपने भोगे हुए, वास मतलब कपड़े, अलंकार मतलब अलंकार, गहने, अलंकार चर्चितः, उच्चिष्ट भोजिनो दासा, आपने खाया हुआ प्रसाद भोग, तव मायाम जयमहि, आपका महाप्रसाद ग्रहण करके, आपके महावस्त्र पहन करके, आपके महाआभूषण पहन करके हम माया को जीत लेंगे। ये कौन किसको बोल रहा है? उद्धव भगवान को बोल रहे। भाई भगवान आपकी माया को जय करना इतना, इतना मुश्किल नहीं है, आपका महाप्रसाद लेके हम जय करेंगे। हम्म? और उससे शक्तिशाली क्या होता है? महा महाप्रसाद। वो हमें भक्ति वैष्णव आश्रय महाराज बता रहे थे।
वो मतलब जो शुद्ध भक्त का उच्चिष्ट है वो और शक्तिशाली होता है, वो बता रहे थे क्लास में और वो उद्धृत किए एक वो जो गाना है ना, कौन सा, आ, तोमार कुकुर ओहे वैश, ओहे वैश, कि मैं आपका कुत्ता बनता हूँ, बाहर रखूंगा, प्रतिप जने रे आसिते ना दिबो लाखीबो गदेर पारे, हम्म? और तव निज जन प्रसाद सेविया उच्चिष्ट ला राखीबे ताहा, ता, ताहार भोजन परमानंदे प्रतिदिन लाभे ताहा। मैं क्या करूंगा, आपके शुद्ध भक्त को अंदर भेजूंगा, कोई मायावादी तो उसको भोकूंगा, हम्म? उसको अंदर नहीं भेजूंगा। और फिर खाएंगे क्या भाई आप? वो बोले देखो आपके भक्त लोग आते हैं, आप लोग सब ग्रहण करते हैं, कुछ उच्छिष्ट बच जाएगा तो उस-, वो खाकर मैं परमानंद में जीऊंगा बोलते। तो वहां पर महाराज बोल रहे थे, हम्म? तो ये बात है, भगवान के अंतरंग शक्ति को स्पर्श करना है। तो एक वे क्या है, शुद्ध भक्त का संग और शुद्ध भक्त के ये सब पद धूलि पद जल। और दूसरा क्या है, वो इधर लिखा है, वो क्या है, भगवान के स्वरूप के संपर्क में कैसे आए,
साधु संग।
जो पांच चीजें हैं ना, क्या बोलते हैं उनको, five potent forms of bhakti. हम्म, वो इधर दिख रहा है आपको, साधु संग नाम कीर्तन भागवत श्रवण मथुरावास श्री मूर्ति श्रद्धया सेवन। ये पांच चीज इतना शक्तिशाली है। क्यों शक्तिशाली है? क्योंकि वो आपको स्वरूप को स्पर्श करने देता है डायरेक्ट। तो साधु संग, क्योंकि भगवान कैरी करते हो, तुम्हारा हृदय सदा गोविंद विश्राम। नाम कीर्तन, नाम और भगवान अभिन्न है। भागवत श्रवण, भागवत ग्रंथ और भगवान अभिन्न है, वही उसका ही चर्चा कर रहे हैं हम लोग अभी। मथुरावास धाम, भगवान का प्रभाव नॉर्मल लोगों को भी हो जाता है। और विग्रह, तो ये पांच चीजें बहुत शक्तिशाली है। इसका हमें अच्छे से, अ, जब हम ये करते हैं तब भी हृदय पूर्वक, ध्यान पूर्वक, मन पूर्वक करना चाहिए। डायरेक्ट हमको क्या हो रहा है, अंतरंग शक्ति का स्पर्श हो रहा है, इसलिए अच्छे से करेंगे। हम्म? तो यह हमें अपरोक्ष तक पहुंच प्रदान कर सकता है। मतलब क्या, देखो एक प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, एक परोक्ष ज्ञान होता है, एक अपरोक्ष ज्ञान होता है। तो प्रत्यक्ष ज्ञान मतलब जो साइंटिस्ट लोग प्रयास कर रहे हो, बराबर, वो क्या है, बायनोकुलर और ये सब देख करके अलग-अलग चीजों का रिसर्च करते हैं, प्रत्यक्ष प्रमाण। दूसरा क्या है, परोक्ष। परोक्ष मतलब क्या, अक्ष मतलब क्या, आंख, बराबर। परोक्ष मतलब दूसरे के आंख से देखना।
मतलब क्या कि गुरु महाराज बोल रहे हैं भाई इस भौतिक जगत को दुखालय देखो, तो हम वो श्रवण करते हैं और हमें तो ऐसा लगता नहीं है, लेकिन फिर कैसा करना चाहिए, गुरु के आंख से देखना चाहिए, परोक्ष। वो इसलिए हमें क्या बोलते हैं, किससे देखना चाहिए हमें?
गुरु।
कान से देखना चाहिए, क्योंकि गुरु बोलते हैं ना, कान से देखना चाहिए। आंख से देखेंगे तो भ्रमित हो जाएंगे पूर्व रवा जैसे, कान से देखेंगे तो भ्रमित नहीं होंगे। तो वो हो गया परोक्ष। लेकिन कान से देख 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 के देख देख के क्या होगा, अपरोक्ष हो जाएगा, कि आपको भी वही दिखने लगेगा। गुरु का, गुरु जो देख रहे हैं वो ही आपको भी देखने लगेगा, उसको बोलते हैं अपरोक्ष। तो अपरोक्ष तक और अधोक्ष उसके आगे आता है, वो पहुंचेंगे कैसे, जब हम ये पांच जो अंग है ना भक्ति के, वो अच्छे तरह से हृदय पूर्वक, ध्यान पूर्वक, आज्ञा पूर्वक करेंगे तो क्या होगा, ये सब जो गुरु बोल रहे हैं, शास्त्र साधु जो बोल रहे हैं, वो भी आपको दिखने लगेगा। जैसे मैंने बताया ना, भागवत मतलब क्या, दो, दो विषय वस्तु आप समझ गए तो क्या होता है, वो एक दीप तरह है। दीप सुना, शुरुआत में देखा हमने, दीप मतलब क्या आपको दिखता है, थोड़ा बहुत दिखने लगता है। लेकिन नौ विषय वस्तु समझेंगे तो क्या होगा, किसके जैसा दिखेगा, सूर्य जैसा।
सूर्य के
ये जगत आपको वास्तविक रूप में दिखेगा, उसका नंगा सत्यता दिखेगा ये जगत का, उसका जो ऊपरी जो जगमग है ना वो नहीं दिखेगा। तो ये क्या है, अपरोक्ष। अब भी गुरु और शास्त्र बोल रहा है, लेकिन हम आपको भी दिखाई देगा। कब, जब हम ये पांच जो चीज है वो हृदय पूर्वक करेंगे, क्योंकि हमें तत्काल अपरोक्ष देता है वो, उसका शक्ति है उतना। और वो कौन बोल रहे हैं, भक्ति रसामृत सिंधु में बोला गया है कि इसका अल्प संग करेंगे ना तो भाव भक्ति प्राप्त हो सकती। लेकिन उधर एक शब्द है, वो स्टार बोलते हैं ना, वो है सद्धियाम। सद्धियाम भाव जन्मने, मतलब ये पांच चीज का अल्प संग किया। अल्प संग मतलब थोड़ा सा, जैसे डाकू भगत ने किया। लेकिन सद्धिया मतलब क्या, अपराध रहित।
अपराध रहित
अपराध रहित करेंगे तो प्रभाव पड़ेगा, अपराध करके करेंगे तो समय लगेगा, प्रभाव तो पड़ेगा, समय लगेगा। इसलिए अपराधों को जानना बहुत जरूरी है। सिर्फ सुबह बोल, कृष्णानंद वो बोलते हैं, हमेशा मैं बोलता हूं ना कि हम सुबह दस नाम अपराध बोलते हैं और फिर दिन में दस नाम अपराध करते हैं।
करते हैं।
हम्म? वो नहीं करना चाहिए, हमने उसको जानना चाहिए। हरिनाम चिंतामणि ये पुस्तक है, पढ़ना चाहिए। हम्म?
तो अकरावा स्कंद कृष्ण कहते हैं ये बंधन और मुक्ति ये दोनों मिथ्या है। मुक्ति भी मिथ्या है, भगवान बोलते हैं। अरे जीव को कहाँ बंधन है, बंधन नहीं तो मुक्ति कहाँ से आया? वास्तविक रूप में जीव को बंधन है क्या? वो मानता है मैं बंधा हूं, मैं ये देह हूं, लेकिन वो है नहीं। तो बंधन भी एक मिथ्या है और मुक्ति भी एक मिथ्या है। भगवान का एक श्लोक है इसमें ग्यारहवें स्कंद। तो सारांश देखते हैं अभी। तो ये कौन सा लीला है पता है आप? हाँ, मौशल लीला। वो कौन है, कौन दिख रहा है आपको? कुछ लीला याद आ रहा है आपको? नारद मुनि तो सबको पहचान में आते हैं, सूर धीरा धीर जन प्रिय प्रिय करो, लेकिन वो बाकी लोग हंस कौन रहे हो? वो जो यदु कुमार है ना, वो मजाक कर रहे थे ना उनसे, ऐसा पेट में लगा के पूछ रहे थे भाई इसमें बेटा है क्या बेटी है? हम्म? सांब। और यदु कुमार मजाक उड़ा रहे उनका, तो उसकी वजह से क्या हो गया, मौशल लीला हो गया। तो उसका पूरा वर्णन पहले अध्याय में है, छठवें अध्याय में है और तीसवें और इकतीसवें अध्याय में। भगवान के, भगवान का खुद का आ, ये भगवत धाम जाना और उनके सब पार्षदों का भी भगवत धाम जाना और निरोध, ये क्या इधर बताए, निरोध नहीं बोल सकते, एक लुप्त होना, यदुवंश और कृष्ण का लुप्त होना, ये दोनों लीलाएं कहाँ बताई है ये। और ये बहुत महत्वपूर्ण लीला है, बहुत गहरी लीला है। बहुत बार हमें लगता है कि बहुत बड़ा खून खराबा हुआ, तो क्या हुआ, हुआ नहीं हुआ, क्यों हुआ? भगवान के गांधारी ने शाप दिया इसलिए हुआ, तो क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब इधर बताया। पहला अध्याय, छठवां अध्याय और तीसवां और इकतीसवां अध्याय। तो ये आसुरी मोहन लीला कहलाता है, क्योंकि आसुरी भाव के लोगों को दिखाना चाहते हैं भगवान। देखो वो क्या बोलेंगे, देखो भगवान भी वो छोटे बाण मार दिया, हम्म, किसने, वो क्या नाम, जरा स, जरा ने बाण मारा और भगवान मर गए। तो वो बोलते देखो आपके भगवान वो सिर्फ इससे मर गए। और देखो वो भगवान का सब जो इतना बड़ा खानदान था, इतना शक्तिशाली, वो भी खून दारू बीरू पी के खून खराबा करके मर गए। क्या है आपके भगवान? हम्म? तो ये सब आसुरी मोहन लीला है, वो इधर है, ठीक है। बाद में दूसरा महत्वपूर्ण चीज क्या है इसमें, दो से लेकर के पांच अध्यायों में क्या दिया है, निमि नवयोगेंद्र संवाद। तो ये नवयोगेंद्र किसके बेटे हैं?
ऋषभ देव के सौ बेटे थे, उसमें एक भरत महाराज हुए और नौ परमहंस हुए। ये नौ, देखो उन्होंने कुछ कपड़े भी नहीं पहने, वो आए थे। कहाँ आए थे वो? निमि महाराज के महल में आए थे। और ये कौन उद्धृत कर रहा है? नारद मुनि वासुदेव को। वासुदेव बहुत नम्रता से प्रस्तुत होते हैं कि हे नारद मुनि, हमारे हृदय में कुछ भक्ति नहीं, कृष्ण के बारे में कुछ बताइए। और सबसे बड़ा, ये पूरे भागवतम का सबसे बड़ा सेक्शन कौन सा है? ये उद्धव गीत, सात से लेके उनतीस। ये हुआ द्वारका में, ठीक है। वो सुनने के बाद उद्धव छोड़ नहीं पा रहा था भगवान को, लेकिन भगवान बोले जाओ, और लेकिन वो चले गए। लेकिन फिर वो प्रभास चले गए और उद्धव वापस प्रभास भी गए, और उधर और वार्तालाप हुआ मैत्रेय के साथ। तो ये सब वर्णन इधर है, ठीक है। ये है अकरावा अध्याय। तो इसमें क्या है, ये दो प्रश्न उत्तर है, वो तो दो मिनट में देख लेते हैं हम लोग, वो ज्यादा हम समय नहीं है अभी, दसवें स्कंद में जाना है। तो निमि योगेंद्र के द्वारा नौ प्रश्न है और नौ उत्तर है। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण सेक्शन है जहां पर सब बताया है। तो ये आप देख लीजिए, अभी समय नहीं है हमारे पास। और ये नौ प्रश्न है, नौ उत्तर दिए हैं मैंने आपको। और फिर उद्धव गीत में इक्कीस प्रश्न है, उसको इक्कीस प्रश्न किए उद्धव ने। तो कृष्ण अर्जुन जैसा ही भगवान के योग माया ने उद्धव को प्रभावित कर दिया और उद्धव प्रश्न पूछने लगे, जिसके द्वारा भगवान आपको और मेरे को आदेश दे, उपदेश दे, संदेश दे। तो वो कितने प्रश्न है टोटल? इक्कीस प्रश्न। तो बहुत सारे प्रश्न हैं, वो इक्कीस प्रश्न इक्कीस उत्तर कभी समय मिला तो देखेंगे, अभी समय नहीं है हमारे पास। और ये ये हो गया ग्यारहवा स्कंद। बारहवा स्कंद तो हमारा ऑलरेडी हो गया। अभी अभी हम प्रवेश करते हैं जिसके लिए हम शुरुआत किए थे, बराबर की नहीं? वो कौन सा तत्व है? आश्रय तत्व। तो ये सब हमने देख लिया, इसका वर्णन भी हमने सुन लिया। जो आश्रय का परिभाषा है वो मैंने ऑलरेडी बताया, आभासश्च निरोधश्च इत्यादि। आभास मतलब पहले आठ विषय वस्तु, सात विषय वस्तु, निरोध मतलब दो विषय वस्तु। ये जिससे आते हैं, जिससे प्रकट होते हैं, वो है आश्रय, जिसको ब्रह्म और परमात्मा कहलाया जाता है।
ये है आश्रय। ऐसे है भगवान आश्रय, उनका मुख कमल, अभी मुख कमल में देख रहे हैं हम। तो ये स्पष्टता से किसने बताया? कोई बोला गौड़ीय वैष्णव है। नहीं, श्रीधर स्वामी ने बताया हमें। तो ये दोहराइए मेरे पीछे। दशमे दशमम लक्ष्यम
दशमे दशमं लक्ष्यम
आश्रित आश्रय विग्रहम
आश्रित आश्रय विग्रहम
श्री कृष्णाख्यम परम धाम
श्रीकृष्णाख्यं परं धाम
जगद्धाम नमामि तत्।
जगद्धाम।
हाँ, ऑनलाइन पढ़िए भाषांतर।
हरे कृष्ण। श्रीमद् भागवतम का दसवां स्कंद, दसवें उद्देश्य भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व जो सभी समर्पित आत्माओं का आश्रय है को प्रकट करता है।
चलेगा।
उन्हें श्री कृष्ण के नाम से जाना जाता है और वे सभी ब्रह्मांडों के अंतिम स्रोत हैं। आइए मैं उन्हें अपना प्रणाम अर्पित करूं।
हाँ, ये कौन प्रणाम कर रहा है? श्रीधर स्वामी। कहाँ प्रणाम कर रहे हैं? दसवें स्कंद के पहले अध्याय के पहले श्लोक में ये श्लोक उद्धृत किया है। और वो क्या दिखा रहा है स्पष्टता से? भाई आश्रय ये है। ये क्या है? सभी आश्रितों का आश्रय है। आश्रित आश्रय विग्रहम, जो सभी आश्रित है उसका आश्रय है। और वो कहाँ बताया? दशवें, मतलब ये दसवें अध्याय में दसवां लक्षण का वर्णन किया है। वो क्या है? श्री कृष्णाख्यम, उसको श्री कृष्ण बोलते हैं। कितना स्पष्ट है देखिए, परम सत्य बोलते हैं, ये है श्री कृष्ण बोलते हैं। वो क्या है? परम धाम है, बहुत ही सुंदर है, जगत का धाम है, वही है, उसको मैं प्रणाम करता हूँ। कितना स्पष्ट दिया है, किसने दिया है? श्रीधर स्वामी। तो कृष्ण एकमात्र आश्रय तत्व, ठीक है। हाँ, वो दोनों पढ़ लीजिए।
सृष्टि के आरंभ में महाविष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु और कारणोद क्षीरोदकशायी विष्णु हैं।
क्षीरोदकशायी विष्णु,
वे सभी आश्रय तत्व हैं। कृष्ण सभी कारणों का कारण है, सर्व कारण कारणम।
हाँ वो भी आश्रय है, लेकिन उसका भी आश्रय कौन है? कृष्ण है। क्योंकि वो महाविष्णु का आश्रय भी कौन है? कृष्ण ही है, इसलिए उनको देखने के लिए बुलाया उन्होंने। आगे
कृष्ण को पूरी तरह से समझने के लिए व्यक्ति को आश्रय तत्व और चरित्र तत्व का विश्लेषणात्मक अध्ययन करना होगा।
तो वो आश्रित है, वो चरित्र नहीं है, आश्रित तत्व है।
अच्छा,
तो इसलिए हमने ये दस विषय वस्तु समझी कि कृष्ण को अच्छी तरह से समझना है तो क्या करना पड़ेगा? पहले आश्रित कौन है उसको जानो भाई, पहले नौ स्कंद जानो, बाद में ये सब किसका आश्रय लेते हो उसको जानो, तो फिर आप कृष्ण को अच्छी तरह से समझोगे, बराबर।
तो ये सब चैतन्य चरितामृत में भी दिया है। ये तो स्पष्ट है, देखो, कृष्ण स्वरूप विचार सुन सनातन, अद्वैत ज्ञान तत्व ब्रजे ब्रजेंद्र नंदन, सर्व आदि सर्व अच्छे एक्चुअली ये हिंदी थोड़ा ये हो गया है, लेकिन ठीक है, वही आश्रय तत्व का ही ये हो रहा है। सनातन जी सुनिए, ये अद्वैत तत्व, ये व्रज में जो व्रजेंद्र नंदन है वही है, वो सबके आदि है, सबके नियंत्रक है, और किशोर शेखर, चिदानंद देह सर्वाश्रय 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 सर्वे, और क्या है कुछ, तो ये सब आश्रय तत्व का परिभाषा दिया है। उसको ब्रह्म परमात्मा भगवान भी बोला जाता है, त्रिविधा प्रकाश देखिए। और वो कैसे प्राप्त होता है? ज्ञान योग भक्ति तीन साधनेर। तो ज्ञान योग से ब्रह्म प्राप्त होता है, अष्टांग योग से आत्मा प्राप्त होता है, और भक्ति योग से भगवान प्राप्त होता है। ये सब दिया है चैतन्य चरितामृत में, जो सनातन शिक्षा में सब दिया है, ठीक है। तो अभी ये बहुत महत्वपूर्ण स्लाइड है। अगर हमें आ, ज्ञान से ब्रह्म, अष्टांग योग से परमात्मा और भक्ति से भगवान, ये क्या है सबसे महत्वपूर्ण स्लाइड है जो मैंने शुरुआत में बताया था ना आपको कि क्या है कल शरणागति की, क्या श्री श्री कृष्ण चैतन्य जीवे दया करी स्वपार्षद स्वीय धाम सह अवतारी, हम्म? अत्यंत दुर्लभ प्रेम कोरिबारे दान सिखाए शरणागति भक्तेर प्राण। ये कल बताया मैंने आपको। तो चैतन्य महाप्रभु का अवतरण क्यों हुआ? भगवान श्री कृष्ण का प्रेम भक्ति प्रदान करने के लिए। तो अगर हमें कृष्ण को समझना है तो क्या समझना पड़ेगा? चैतन्य महाप्रभु। मतलब हमें चैतन्य चरितामृत भी पढ़ना पड़ेगा। यही बोला है, वही रास्ता है। महाप्रभु, महाप्रभु की लीला, महाप्रभु के अनुयायी जैसे सिख छड़ गोस्वामी ने दिया हुआ विधि, ये पालन करके ही हम राधा कृष्ण की पूजा कर सकते। पढ़ने से पहले ऐसा नहीं बोल सकते कि ये सिद्धांत है, क्योंकि पूरा जीवन में वापस वापस वही करना है और क्या करना। अगर देखो मैंने जो बताया ना, मैंने जब विद्यापीठ किया तो मेरे को लगा मैंने भगवत गीता पढ़ा ही नहीं। विद्यापीठ में सीखा हमने भागवत और चैतन्य चरितामृत, लेकिन मेरे को क्या लगा भगवत गीता तो पढ़ा ही नहीं।
तो इसलिए जैसे हम आगे पढ़ते हैं ना, आपको पता चलेगा पिछला वाला और स्पष्ट हो जाएगा। जब चैतन्य चरितामृत पढ़ेंगे तभी पता चलेगा भागवत में क्या है। भागवत समझेगा तो बहुत भगवत गीता, तो ये तीन बहुत महत्वपूर्ण है। तो चैतन्य महाप्रभु को समझे बिना कृष्ण तक नहीं पहुँच सकते। तो ये बहुत ही सुंदर श्लोक है। आराधितो नववनम व्रजकाननम ते नाराधिता नववनम व्रज एव दूरे। आराधितो द्विजसुतो व्रजनागरस्ते नाराधितो द्विजसुतो तवेह न तवेह कृष्ण। इसका अर्थ क्या है? अगर आप नवद्वीप का भजन, नवद्वीप का आराधना करते हैं तो आप बारह वृंदावनों के आराधना करते हैं। आराधितो नववनम व्रज काननम ते। नववनम क्या है? नवद्वीप। और व्रज कानन क्या है? बारह वृंदावन के फॉरेस्ट। तो इसका आराधना करते मतलब इसका आराधना करते। हम्म? नाराधितो नववनम व्रज एव दूरे। अगर आप नवद्वीप का आराधना नहीं करते तो वृंदावन बहुत दूर है आपके लिए। समझ में आया? मतलब पहले नवद्वीप में जाना है, क्योंकि वो अभिन्न है व्रज वृंदावन से। अगर आप बोलते हैं मैं वृंदावन में जाऊँगा, नवद्वीप में नहीं जाऊँगा, तो वृंदावन बहुत दूर रह जाएगा आपके लिए। ये बोल दिया। दूसरी दो लाइन क्या है? आराधितो द्विजसुतो व्रजनागरस्ते। अगर आपको, और नाराधितो द्विजसुत कौन है? द्विजसुत मतलब ब्राह्मण का पुत्र। कौन है ब्राह्मण का पुत्र? हाँ, चैतन्य महाप्रभु, क्योंकि कृष्ण तो ब्राह्मण का पुत्र है नहीं। हम्म। तो चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ मिश्र जो द्विज है उसके पुत्र कौन है? चैतन्य महाप्रभु। अगर आप उनका पूजा नहीं करते तो न तवे है कृष्ण, कृष्णा से बहुत दूर है। हम्म? इसलिए द्विजसुत का आराधन करो, क्योंकि वो वो ही व्रजनागर है, राधा भाव लेकर के वही आए हैं। तो ये बोला गया है। उसका भाषांतर मैंने बता दिया, पढ़ने का जरूरत नहीं है, लेकिन तात्पर्य का पाठ पढ़ सकते हैं। आध्यात्मिक ज्ञान का सार।
आध्यात्मिक ज्ञान का सार श्री चैतन्य महाप्रभु की लीलाओं में पाया जाता है, जो भगवान कृष्ण की लीलाओं के ही समान है। यही ज्ञान का सार है। यदि ज्ञान में श्री चैतन्य महाप्रभु और कृष्ण को की समझ शामिल नहीं है तो यह बस अनावश्यक है। श्री चैतन्य महाप्रभु की कृपा से भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का अमृत सैकड़ों और हजारों नदियों में अलग अलग दिशाओं में बह रहा है।
हम्म। तो स्पष्ट है, स्पष्टता से प्रभुपाद बोल रहे हैं, अगर आपके कृष्ण के ज्ञान में चैतन्य महाप्रभु का ज्ञान नहीं है तो वो अनावश्यक है, उसका कुछ फायदा नहीं होगा।
तो इस, इसलिए इस प्रकार श्री चैतन्य महाप्रभु की लीलाओं को समझे बिना कोई राधा कृष्ण को नहीं समझ सकता।
लीला को कोई राधा कृष्ण
पूजन करेगा लेकिन समझेगा नहीं वो क्या है। रूप रघुनाथ फयदे होई बे आकुति, वो वहाँ पर भी यही बताया। इसलिए क्या है, चैतन्य लीलाओं और शिक्षाओं को समझे ये अवश्य जरूरी है। ठीक है, क्योंकि चैतन्य चरितामृत में गौड़िया सिद्धांत दिया है जो भागवत सिद्धांत के भी आगे, उसमें रस, अवतार, धाम और परिकर, इसका तारतम्य दिया है, ये कहाँ भी नहीं दिया। हम्म? कहाँ भी नहीं। हम्म? हाँ बिल्कुल, चैतन्य मत, लेकिन वही तो बोल रहा हूं मैं, ये भागवतम के बाद है, सोचो।
में आने से पहले वो करना पड़ेगा।
हाँ नहीं, लेकिन सीक्वेंस में जा सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए श्रवण करना आसान होता है, श्रवण करके आप पठन करोगे ना तो बहुत आसान हो जाता है। अभी ये जो सेमिनार है, अगर समझो दस साल पहले मैंने सुना होता तो अलग तरह से प्रस्तुत होते थे भागवत को।
ज़्यादा आवश्यक है।
हाँ, जो अच्छा प्रभुपाद बोले हैं ना, प्रामाणिक श्रोता से जो सही शुकदेव गोस्वामी को प्रस्तुत कर रहा है उससे श्रवण करेंगे तो क्या वो है ना, वेदेशु दुर्लभम अदुर्लभम आत्मभक्त। तो अभी ये क्या है, अलग अलग <clears throat> भगवान का शक्ति के बारे में बोला है व्यासदेव द्वारा। ओके, इसका अभी जरूरत नहीं है, व्यासदेव का विजन बताया इधर। वृंदावन लीला में राक्षस, तो ये क्या है, भक्ति विनोद ठाकुर। तो वृंदावन जो लीला है उसमें भक्ति विनोद ठाकुर ने क्या बताया है कि भाई ये वृंदावन लीला का सिर्फ आस्वादन मत करो, आस्वादन जरूर कर सकते हैं, लेकिन हम सब साधक हैं, तो हर एक जो असुर को मारा जा रहा है वो एक अनर्थ को दर्शाता है। तो वो अगर लीला आप वैसे श्रवण करोगे, वैसे चिंतन से, तो वो अनर्थ दूर हो जाएगा। तो ये जरूरी। तो पढ़िए वो अनर्थों का पूर्ण विनाश।
अनर्थों का पूर्ण विनाश तभी होता है जब हम वृंदावन की लीलाओं के लीलाओं विशेष रूप से राक्षस वध को सुनते हैं और ब्रजवासियों की शुद्ध अनन्य भक्ति के लिए हमारे हृदय में गहरी प्रशंसा विकसित करते हैं।
तो देखिए, दो चीज होना चाहिए जब हम कृष्ण लीला सुनते हैं।
क्या होना चाहिए? मतलब उससे क्या होगा? अनर्थों का विनाश होगा। लेकिन कब होगा? जब दो चीज होना चाहिए। एक क्या है कि भाई जो विशेष रूप रा, राक्षस का वध सुनते हैं तभी हमें हमारा अनर्थ वो क्या दिखाता है वो पता होना चाहिए, तो वो फिर अनर्थ कम हो जाएगा। और दूसरा क्या होगा? जो ब्रजवासी और भगवान है उनका जो आदान प्रदान है, उसका शुद्ध अनन्य भक्ति है, उसका प्रशंसा बढ़ना चाहिए। तो ये शब्द का मैं अर्थ बता रहा हूं कि ये पूतना वध है। सबसे पहला असुर कौन मारा? पूतना। तो ये पूतना लीला क्यों वर्णन किया है? ये पूतना लीला है यशोदा का गुणगान। पूतना उद्धार का लीला सेकेंडरी है, वहां पे यशोदा का गुणगान हो रहा। कैसे? कि जो असुर ने यशोदा का अनुकरण किया उसको इतना कृपा मिल गया, तो यशोदा को क्या मिलता हो, ये भाव है। तो ये दो भाव जागृत होने चाहिए हमारे हृदय में कि क्या यशोदा का भक्ति होगा कि उसका कोई अनुकरण करता है तो भगवान उसको धात्री का पोजीशन दे देते, अनुकरण करना मात्र से। तो ये किसका गुणगान हो रहा है? यशोदा प्रसंग है। ये पूतना प्रसंग नहीं है, क्या है? यशोदा प्रसंग है। लेकिन ये श्रवण करते वक्त हमने जानना चाहिए भाई पूतना कौन सा हमारा अनर्थ को दर्शाता, जो है फॉल्स गुरु। गुरु मतलब मिथ्या गुरु। तो सब दो तरह के मिथ्या गुरु है, एक है हमारा मन और एक है मिथ्या गुरु बाहर का, जो शा-, गुरु साधु शास्त्र से नहीं आता लेकिन कुछ भी बोलता। या जब हमारा भक्ति विकसित होता है तो तुरंत वो मारने के लिए बहुत सारे लोग उल्टा बोलते हैं, अरे क्या करता है ये सब गड़बड़ है इस्कॉन वाले। बराबर है, भगवान पैदा हो रहे थे तो तब भी उनको मारने का प्रयास किया गया, बराबर। जैसे आदमी भक्ति में लगता है, इस्कॉन में जुड़ता है, तो उनके सगी संबंधी या दोस्त वो लोग क्या बोलते हैं, अरे मत जाओ उधर गड़बड़ हो जाएगा, बराबर कि नहीं। तो वो पूतना समान है। वो क्या करना चाहते हैं, जब कृष्ण ने जन्म लिया है, भक्ति ने जन्म लिया, तो उसको तुरंत मारना चाहते हैं। और हमारा मन भी ऐसा बोलता है। तो ये दोनों क्या है? मिथ्या गुरु। इसके ऊपर पूरा एक बीटीजी मैगजीन है पूतना के ऊपर, बीटीजी नहीं सॉरी, कृष्ण कथामृत बिंदु, पढ़िए बहुत अच्छा है। हम्म? तो ये दोनों का हमने आनंद लेना चाहिए कि भाई भागवत श्रवण से अनर्थों का निवृत्ति होगा। कब होगा? जब हम वो मिथ्या गुरु को देखेंगे और ये लीला सुनेंगे, अरे भगवान ने इसको मार दिया। ऐसे बहुत सारे असुरों को उन्होंने मारा, मैंने सिर्फ एक उदाहरण दिया। हम्म?
ऐसे पूरा तो क्या करना चाहिए? विश्वास और प्रयास के साथ सुनना चाहिए इसको। और प्रयास क्या है? विश्वास क्या है? आत्मनिरीक्षण करे कि भाई कौन सा अनर्थ मुझे परेशान कर रहा है। तो ये प्रयास होना चाहिए हमारा। तो ये आंतरिक प्रयास है, समझ रहे हैं आप? प्रयास एक होता है, बहुत भाग दौड़ करते हैं आप, एक आंतरिक प्रयास है भाई श्रवण कर रहे ठीक है, हाँ ये अनर्थ मुझे, क्योंकि हर एक का अनर्थ अलग अलग है। किसको लस्ट प्रॉब्लम है, किसको एंगर प्रॉब्लम, किसको ये प्रॉब्लम, तो हर एक का अलग अलग लीला काम करेगा। हम्म। तो इसलिए आत्मनिरीक्षण करके वो लीला करना, प्रार्थना करना चाहिए, वो लीला का श्रवण करना चाहिए। हम्म। जैसे झूठा गुरु, बद्ध अशुद्ध मन बताया मैंने। गुरु मानना नहीं, लेकिन गुरु बनना चाहता है। <laughs> बराबर कि नहीं? ये मन क्या बोलता है, अरे गुरु की मत मानो, मेरी मानो। वो गुरु बनना चाहते चाहते हैं कि गुरु बताए ही कि उन्हें क्या पसंद है। तो ये पूतना क्या करता है, हमको चयनात्मक शरण कराता है। अरे ये बढ़िया है बोलने वाला, इससे सुनिए, ये बहुत ये बोलता है, इससे मत सुनिए। ये क्या चयन, चयन करना।
झूठा गुरु, झूठा गुरु का मतलब जो गुरु टीचर, टीचर का मतलब गुरु का तो अच्छा जो
हाँ, तो मन भी है ना, चयन करता है। अरे ये बहुत अच्छे जोक बताते, ये हंसाते, ये बहुत बढ़िया है, और ये बहुत सीरियस चीज बताते, इसको छोड़ दो। जो औषध, तो ऐसी बात है, चयन करना। और जो गुरु बता रहे हैं, अगर गुरु बता रहे तो जो भी बता रहे वो श्रवण करो। ये चयनात्मक श्रवण भी वैसा है। इस पूतना वध का लीला सुनकर और मन ही मन यशोदा की भक्ति और कृष्ण की करुणा की इतनी महानता की सराहना की। तो ये हमारे हृदय में प्रकट होना चाहिए। कृष्ण हमें वास्तव में गुरु के प्रति समर्पण करने में मदद करते हैं, हम्म? जो प्रगति में सबसे महत्वपूर्ण है, लेकिन यह सबसे कठिन भी है। तो गुरु का शरण लेने के लिए तो पहला क्या है, गुरु। गुरु का शरणागति बोल रहा था मैं। तो ये करने के लिए भगवान मदद करते हैं, लेकिन ये कठिन है। क्यों कठिन है? तो ये भक्ति रस एनोडी है, वो एनोड, नोड मतलब एनोडी। तो पहले चार क्या पांच जो भक्ति के द्वार बताए गए बीस, उसमें क्या है, आदौ गुरु पादाश्रय, दिक-, कृष्ण दीक्षादि शिक्षणम, विश्रम्भेण गुरो सेवा, साधु वर्तमानुवर्तनम और सद्धर्म पृच्छा। ये किसके संपर्क में है? सब गुरु के संपर्क में है ना। ये अंग हम करते हैं क्या? करना चाहिए, कर रहे हैं, लेकिन और करना चाहिए। वो शरण जा रहे हैं हम।
क्यों? तो वो भी बताया है क्योंकि बलराम जी ने कुछ असुर को मारा है, कृष्ण ने कुछ असुर को मारा है। तो कृष्ण ने जो असुर को मारा ना, वो आप हरि नाम और हरि कथा अच्छी तरह से करके वो सब असुर मर जाएँगे। लेकिन बलराम जी ने जो मारे हैं ना, वो कृष्ण नहीं मारेंगे। वो कौन मारेंगे? बलराम ही मारेंगे। बलराम के रिप्रेजेंटेटिव कौन है? गुरु। तो ये जो अनर्थ बलराम जी ने मारे हैं, जो जैसे कौन है? धेनुकासुर और प्रलंबासुर। ये जो भाव है अनर्थों के, ये कब मारे जाएँगे? बलराम जी द्वारा ही मारे जाएँगे। कृष्ण जानते थे ये गड़बड़ है, लेकिन कुछ किया नहीं उसने। उन्हें बलराम जी का कृपा प्राप्त करना पड़ेगा, मतलब किसका? गुरु का। तो विशेष रूप से गुरु का आदेश से ही ये असुर मर सकते हैं। ये कौन बोल रहा है? भक्ति विनोद ठाकुर। तो धेनु प्रलंबासुर क्या है? स्थूल और सूक्ष्म कामेच्छा। वो मैंने बताया था पहले भी, नौवें स्कंद में बताया ना, बहुत मुश्किल है। कैसे मरेगा? गुरु की कृपा से। वो है पहले प्रलंबासुर मर गया, उसके बाद धेनुकासुर, वो क्या है? सूक्ष्म विवेक, बाहरी रूप से देखना, बहुत स्थूल दृष्टिकोण। जैसे मैंने बताया ना, भौतिक जगत का वास्तविक रूप कब दिखेगा? जब भी गुरु द्वारा हम श्रवण करके देखेंगे तो, तो फिर दिखेगा, नहीं तो क्या दिखेगा? भौतिक रूप से सब दिखेगा। आध्यात्मिक चीज में रहते हुए भौतिकतावादी दृष्टिकोण मतलब अपराध, सिर्फ अपराध होता है उससे, बस बाकी कुछ नहीं होता। तो धेनुकासुर, और बाद में सबसे बड़ा असुर नहीं था वो, किसको मारा? लेकिन वो इससे डेंजर है वो। हाँ नहीं, वो तो कृष्ण ने मारा, बलराम जी ने किसको मारा? तो एक हो गया लस्ट, एक हो गया एनवी, और किसको मारा बलराम जी ने? वो सबसे डेंजर है, वो इधर बैठा हुआ को मार देता है। अब भी इसलिए डर रहा हूं, गलत भाव है तो व्यासासन पे मर्डर हो जाए। तो ये गलत भाव है, ये गुरु ही ये कर सकता, फॉल्स प्राइड है, वो गुरु ही देख सकता है, गुरु ही उसका ताड़न कर सकता है, बाकी लोगों को कुछ समझ में नहीं आता। तो ये बलराम जी का कृपा इतना जरूरी है, देखिए। तो ये सब असुर है, उसके अलग अलग अनर्थ है। तो अभी वो देखने के लिए समय नहीं है, ऑलरेडी बारह बज गए, तो हम इसको आप बाद में देख लेना। और अभी आप सुनेंगे, अब अभी कार्तिक महीना आया है तो अलग अलग भक्त बता सकते हैं, बताएँगे शायद। तो हर एक यहाँ पर देख रहे हो, हर एक <coughs> जो असुर है जो वृंदावन में मारा ना, <coughs> वो हर एक चीज एक अनर्थ को दर्शाता है। तो वो लीला हमने वैसा सुनना चाहिए, आत्मनिरीक्षण करना चाहिए कि भाई कौन सा अनर्थ है मेरे में।
तो इतने सारे इक्कीस है देखो। तो इसमें ब्रह्म विमोहन लीला भी है और ये भी है कौन सा, गोवर्धन लीला भी है, और ये भी है कौन सा, जो वरुण देव ने इनको लेके गए थे ना नंद महाराज को, वो भी है। ऐसे कुछ लीलाएं हैं, इसलिए इक्कीस हो गए पूरे। और केशी व्योमासुर लास्ट दो असुर मार के भगवान वृंदावन से मथुरा चले गए। तो देखिए श्रवण कितना गहरा है, अगर सही तरह से करेंगे तो बहुत कुछ हो जाएगा, अगर ऐसे ही करेंगे तो कुछ नहीं होगा। जैसे लिखा होता है ना कैफे कॉफी डे, उधर क्या लिखा होता है, a lot can happen over coffee, something like that, कि कॉफी के वो नकारा वो कुछ अलग लिखा है, लेकिन इधर ऐसा लिखना चाहिए भागवतम कक्षा, बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन जब हम सही प्रस्तुत होते हैं तो बहुत कुछ हो सकता है, अंदर बहुत कुछ ऑपरेशन हो सकता है। इसलिए मेरे गुरु महाराज क्या बोलते थे, जब हम भागवतम में आते हैं ना तब ऐसा सोचना चाहिए कि मेरा अभी बहुत बड़ा सर्जरी होने वाला है और एनेस्थेसिया भी नहीं दिया जाएगा। ऐसे वो आनंद वृंदावन प्रभु को बोले कि ऐसा हमारा सोच होना चाहिए डेली, तो कितना हो जाएगा सोचो, बहुत कुछ हो सकता है। तो और ये ब्रज भक्ति प्राप्त करने के लिए हमें शुद्ध भक्त का संग करना चाहिए, और फिर उतना ही काफी नहीं है, वो लौल्य प्रकट होना चाहिए। कृष्ण भक्ति रसभाविता मति क्रियताम यदि कुतोपि लभ्यते तत्र लौल्यम अपि मूल्यम एकलम जन्म कोटि सुकृतिर्न लभ्यते। तो भाई आपको व्रज भक्ति प्राप्त करना है तो जहां पे भी कुछ मिल रहा है वहां पे जाके ले लो। लौल्य ये एक ही मूल्य है, आप कितना भी साधना करेंगे वो मूल्य नहीं, लौल्य प्रकट होना चाहिए। लौल्य प्रकट कहाँ से होगा? जिसके पास लौल्य है उसका सेवा करके, बस और कुछ नहीं। तो वही है, वही हमारा ध्येय है। और ये दसवें स्कंद का सारांश है एक स्लाइड में। तो क्या है, नौवे कैंटो में मैं पहले बता दिया था आपको कि सिर्फ चार श्लोक में पूरा कृष्ण लीला बता दिया, बराबर। क्यों ये परीक्षित का परीक्षा हुआ था कि भाई इसको उत्सुकता है क्या नहीं, तो हमारा भी परीक्षा होगा, उत्सुकता निर्माण हुआ है क्या नहीं। फिर परीक्षित का परीक्षा पास हो गए वो, वो बोले मैंने जो पूछा है वो बताइए, नहीं पूछा है वो भी बताइए, कृष्ण लीला विस्तार से बताइए।
नब्बे स्कंद सुनना है मेरे को, नब्बे अध्याय को सुनना है। बताइए कौन सा स्कंद है इतना बड़ा? कौन सा भी स्कंद इतना बड़ा नहीं है। वो दर्शाता है कि भाई ये सबसे जरूरी है, सिंपल। पूरे भागवत में नब्बे स्कंद, नब्बे अध्याय किसमें भी नहीं है। तो पहले पांच में क्या है? कृष्ण का प्राकट्य, देवकी वासुदेव की प्रार्थना, गर्भस्तुति देवताओं द्वारा, कंस का अत्याचार, नंदोत्सव और पितरों का मिलन। हम्म? पांचवा अध्याय बहुत ही सुंदर अध्याय। हम्म? उसके बाद छह से दस में क्या है? बाल्य लीला। हम्म? बाल्य लीला मतलब क्या? एक से लेकर के पांच आयु जो होता है। तो एक्चुअली एक से लेकर के तीन होता है शिशुत्व लीला, और साढ़े तीन से लेकर के पांच होता है बाल्य लीला। शिशु मतलब क्या? वो हिलता है, मतलब कुछ इधर उधर घूम नहीं सकता, शिशुत्व लीला पूरा निर्भर रहता है। और बाल्य मतलब थोड़ा घूमता है। फिर पौगंड लीला ग्यारह से लेकर के बीस में, जहां पर गोवर्धन लीला वगैरह नहीं, गोवर्धन लीला नहीं है, बाकी सब लीलाएं हैं। उसमें क्या आयु है? पांच से लेकर के दस, छह से लेकर के दस, पौगंड लीला। फिर किशोर लीला, जहां सब रास लीला वगैरह आ गया, इक्कीस से लेके तैतीस में। उसके बाद चौंतीस से लेके उनतालीस में क्या है? वृंदावन लीला समाप्त होती है। अक्रूर जी सबसे क्रूर कार्य करते हैं इस, और गोपियों को नाखुश करते हैं, और उनको बाद में, अर्थात वो भगवान का इच्छा था, लेकिन उनको बाद में उसका प्रभाव झेलना पड़ता है। और चालीस से लेकर के पचास में क्या है? मथुरा लीला। इक्यावन से लेकर नब्बे में द्वारका लीला। तो प्राय ये वृंदावन लीला काफी क्रमिक बताया है, लेकिन बाकी लीला इतना क्रम से नहीं बताया, आगे पीछे। जैसे शुकदेव गोस्वामी अपने आनंद में है तो वो क्रमिक नहीं जाते, हम्म? तो अलग आगे पीछे करते हैं। और इसमें बोला गया है कि पांच विशेष गीत है। हम्म? वो क्या है? एक वेणु गीत जो इक्कीसवां अध्याय है, एक एक गोपी गीत वो है शायद इकतीसवां या बत्तीसवां, कौन सा? इकतीस में भी गोपी गीत नहीं तो विरह गीत, गोपी गीत तो युगल गीत है, विरह गीत है और भ्रमर गीत जो राधा रानी ने बोला। तो ये पांच गीत सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे, हाँ, ये सब पहले, ये पहले पचास चैप्टर के अंदर है। जैसे उद्धव जब भेजे, भेजे जाते हैं ना, तो भ्रमर गीत वहां पे होता है, तो वो आता है पैंतालीस अध्याय के आसपास, पैंतालीस या छियालीस में। ये विरह गीत शायद पैंतीस में आता है, और फिर गोपी गीत, वेणु गीत, युगल गीत तो पहले इसमें आ जाता है। इक्कीसवा है वेणु गीत। वो पूर्व राग है। जैसे कोई बोल रहा था कि श्रीमा श्रील राधा गोविंद महाराज बोलते हैं वो है सगाई के जैसा है, नो गोपियों का और कृष्ण का अभी तक ये नहीं हुआ है, वो पूर्व राग है, वो है वेणु गीत। और गोपी गीत संभोग होने के बाद विरह का, गोपी गीत, युगल गीत इत्यादि। तो ये है इसका, ये है। तो इसलिए ये हमारा सिद्धांत है, भागवत में ये दिया गया है कि भाई व्रज भक्ति प्राप्त करना। तो ये श्लोक है वो सभी सिद्धांतों को एक जगह पे बताता है। तो ठीक है, बस फिर ये कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। ये सब लोगों ने जो बोला है उसका मैं एक कौवे के तरह प्रयास कर रहा हूँ, कौवे का ही चेतना है, लेकिन एक भाव है कि भाई प्रयास कर रहे हैं इनको खुश करने का बस। तो अगर आपको कुछ सही लगा है तो ये सब ये लोगों ने बोला हुआ है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे महत्वपूर्ण आप सब लोगों की कृतज्ञता है, आपने मेरे को ये प्रस्तुत करने का मौका दिया पूरा भागवत का। हम्म। हरे कृष्णा। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, आश्रय तत्व की जय। धन्यवाद। हाँ।
ब्रह्मन परमात्मा और भगवान ये तीन ही चीज के आंतरिक
हम्म। वो उनके साथ ही रहती ना अभी सूर्य और सूर्य का प्रकाश वो ब- अलग कर सकते क्या आप? नहीं कर सकते, तो उनके साथ में है ना। हाँ, भगवान अकेला हो ही नहीं सकते। अब सूर्य को लाओ और उसके बाजू के आभाव को मत लाओ, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना, कभी नहीं हो सकता। हरे कृष्ण। हम्म।
भगवान है तो उनके साथ आंतरिक शक्ति
होने ही चाहिए। यस।
बाद में वो उसके बाद सब भूल नहीं जाएंगे। मेरे कहने का मतलब, क्योंकि उन्होंने, और मैं अभी देश भी बहुत पढ़ा मराठी में कथा रूप या ऐसा कुछ एक मराठी का कुछ है।
हम्म।
और क्या दिया है ब्रह्मन परमात्मा भगवान ये सीक्वेंस में, तो भगवान लास्ट में कैसे आएंगे?
हम्म।
मैं आपको सीक्वेंस
हाँ ठीक है ना, मतलब क्या स्पष्ट स्पष्ट है ना उसमें।
यही सीक्वेंस में आते हैं।
हम्म।
पहला ब्रह्मन आएंगे, परमात्मा आएंगे, बाद में भगवान आएंगे, ऐसा उनका सीक्वेंस।
ऐसा ही सीक्वेंस होना चाहिए, ऐसा उन्होंने
हाँ, भागवत में वही है ना फिर, ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्द थे। One one point two point eleven वही श्लोक है ना वो। क्या है, आ, कैसा चालू होता है वो? वदंती तत्तत्वविदस तत्वम यज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। एक पॉइंट दो पॉइंट दस या ग्यारह, I think ग्यारह रहेगा, ग्यारह ना। तो उसमें आप जो सीक्वेंस बोल रहे हो वही सीक्वेंस दिया है, ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान। पहले ट्रेन एक प्रकाश है, फिर ट्रेन एक ट्रेन है, नहीं ट्रेन बहुत बड़ा है।
याच्यामध्ये ज्ञानाचे ज्ञान योग देतो, योग देतो.
हम्म
तर इथेच ज्ञानामुळे काय समजा ब्रह्मन ब्रह्मन प्राप्त, बरोबर.
हम्म
आणि याच्या योगामुळे काय असण्यामुळे परमात्मा फिजिकली बघितलं परमात्मा आपल्या जवळ आहे, फिजिकली आत म्हणजे जवळ पहिल्यांदा परमात्मा, नंतर मग ब्रह्म, त्याच्यानंतर सर्वात शेवटी एक मिनिट भगवान.
परमात्मा हम्म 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 हा, असा तुमचा विचार आहे.
ह्या सिक्वेन्स मध्ये जर बघायला गेलं तर मग
मग तुमचा तर आणखी तिसरा सिक्वेन्स आहे, परमात्मा ब्रह्मन आणि भगवान.
बरं ते नाही.
पण मी काय म्हणतो तुम्हाला की हे तुम्हाला तुमचा अनुभव आहे, हे सत्य कुठे आहे? प्रल्हाद महाराजांना सगळीकडे तेच दिसतंय. प्रल्हाद महाराजांचा अनुभव काय, सगळीकडे तेच दिसतंय. त्याच्यामुळे म्हणून पहिले ब्रह्म खरं सर्वात लोअर अंडरस्टँडिंग ब्रह्म आहे, मग परमात्मा, मग भगवान. म्हणून तर पहिल्या सहाव्या अध्यायात आत्मसाक्षात्कार पहिले होतो ना, नंतर परमात्मा साक्षात्कार सहाव्या अध्यायामध्ये, आणि मग भगवत साक्षात्कार सात ते बारा अध्यायामध्ये. कारण ब्रह्म म्हणजे काय प्रभूजी, अं, भगवंताची शक्ती फक्त, की रसोहम अपसु कौन्तेय is Brahman realisation, की बा पाण्याची टेस्ट भगवंत आहे, मग ही भगवंताची शक्तीचा अनुभव केला फक्त, हे ब्रह्म रिअलायझेशन. ऍक्च्युली आता माझा क्लास आहे प्रभूजी, तर नंतर आपण तर चर्चा करत राहू, काय प्रॉब्लेम नाही. हं? हो, नंबर दिला आहे ना त्याच्यात, हे सगळं महाराजांनी कोट केलेलं आहे. नंबर ओ नाराधितम तो का, तो नाही ना.
नाही, प्रबोधानंद सरस्वतीचा त्याच्यात नाही येत, चैतन्य चंद्रामृतचा आहे तो. आराधितो नवव्रजम व्रजना ते का नाराधितो तो अ, प्रबोधानंद सरस्वती. च- चैतन्य चंद्रामृत, चैतन्य चंद्रामृत ते आचार्य फोलिओमध्ये असेल. या फोलिओमध्ये नाही आहे माझ्या मते, ते बघितलं नाही कधी. हे सगळं भक्तिविज्ञान महाराजांनी सांगितलं. त्यांची तुम्ही लेक्चर ऐका पाहिजे, तुमचे डोळे उघडतील, खरं सांगू.
तुम्ही बाकीचे पण
ऍड काही ऍड काय नाही केलं, त्यांनी जे सांगितलं तेच सांगितलं. त्यां- त्यांनी सोळा लेक्चर घेतले प्रभूजी, सोळा. सो it is very, म्हणजे खरंच सांगतोय तुम्हाला, ओरिजिनल आहे का, मी माझी नम्र विनंती, सिरियस.
ते थोडं रिजनेबल आहे. हे फार इमर्जन्सी क्लास इकडे करला काय दुसरं आलं आठवा.